Hi everyone, I am Meetu here. I hope आप सभी अच्छे होंगे, मैं भी अच्छी हूँ। आज मैं आपको सिखाऊंगी एक डिफरेंट स्टाइल में पिज़्ज़ा जो बच्चों को बहुत ही पसंद आता है। ये है Bread pizza. इसके लिए लिया है मैंने वीट वाला ब्रेड, ये मैदा वाला नहीं है, ये वीट वाला है। और कुछ मैंने ली है वेजीज, जिसमें ऑनियन है दो, और कुछ हरी मिर्चें, एक टमाटर और दो कैप्सिकम, जिनको मैंने अच्छे से वॉश करके कट करके रख लिया है। इसके लिए लिया है मैंने कुछ सामग्री, जैसे कि पिज़्ज़ा सॉस। पिज़्ज़ा सॉस आप किसी भी ब्रांड का ले सकते हैं, जो भी आपको आसानी से मार्केट में मिल जाए। और कुछ लिए है मैंने चिली फ्लेक्स, ये घर का कुटा हुआ चिली फ्लेक्स आप घर में भी बना सकते हैं। और कुछ लिए पिज़्ज़ा सीजनिंग्स, ये मार्केट में अवेलेबल आराम से आपको मिल जाएगा। और ये लिया है कुछ पिज़्ज़ा मिक्स हर्ब्स, ये पिज़्ज़ा की सीजनिंग्स होती हैं, आपको बहुत आराम से किसी भी ग्रॉसरी शॉप में मिल जाएगा। और ये लिया है कुछ मोज़रेला चीज़, कुछ मेरा फ्रिज में था, कुछ मैंने पहले ही बाहर निकाल लिया था फ्रिज से, बिकॉज़ वो बहुत टाइट तो हो जाता है, इस वजह से मैंने पहले ही बाउल में थोड़ा सा निकाल लिया था। कम पड़ेगा तो और यूज़ कर लूँगी। अब गाइस क्या करूँगी, मैं सारी सब्जियों को मोटा मोटा काट लूँगी किसी भी शेप में, आप जो मर्ज़ी चाहें, जिस शेप में चाहें आप कट कर लीजिएगा। मुझे स्क्वायर शेप बहुत पसंद है तो मैंने इसी शेप में काटे। और देखिए मैं किस तरह से इनके पेटल्स को अलग अलग कर रही हूँ, बिकॉज़ ये बहुत जुड़ी होती है प्याज, तो इसको आपको खोलना पड़ेगा इसकी परतों को। आप किसी भी शेप में कट कर लीजिएगा, ये आपके ऊपर डिपेंड है। मुझे ये शेप थोड़ी ठीक लगी तो मैंने यही कट की है। और गाइज़ आप इसमें सब्जियों का भी कोई वो नहीं है, आप जो मर्ज़ी आप इसमें सब्जियां डाल लीजिए, जो मर्ज़ी, जो सब्जियां आपको अच्छी लगती हो, आपके घर में जो खाई जाती हो आप डाल सकते हैं। मेरे पास जो सब्जियां आज अवेलेबल थी मैं उन्हीं का यूज़ कर रही हूँ। बच्चों को मेरे एलो एलोपेनीज़ बिल्कुल भी पसंद नहीं है तो मैंने वो नहीं डाले, आप उसमें वो भी डाल सकते हैं। देखिए मैंने कैप्सिकम भी ऐसे ही कट कर लिया और टमाटो को भी मैंने ऐसे ही कट कर लिया स्क्वायर शेप में। आप येलो कैप्सिकम भी यूज़ कर सकते हैं, रेड कैप्सिकम भी यूज़ कर सकते हैं, पाइनएप्पल भी यूज़ कर सकते हैं। पाइनएप्पल का तो और भी अच्छा फ्लेवर आता है। देन मैं इन सबको कट कर लूँगी। अब गाइज़ मैं क्या करूँगी, ये जो मिर्ची ली है ना, मैं इसको बीच में से स्लाइस करके और थोड़ा तिरछेपन में काटूँगी। देखिए मैंने किस तरह से काटी है, इसी तरह से मैं सारी मिर्चियों को कट कर लूँगी। आप स्किप भी कर सकते हैं, अगर मिर्ची नहीं खाते बच्चे तो आप स्किप भी कर सकते हैं, बट मैं हस्बैंड के पिज़्ज़ा में और मेरे वाले में डालूँगी, बच्चों के में नहीं डालूँगी। तो मैंने इसलिए थोड़ी ही कट की है, सिर्फ अपने और हस्बैंड के लिए। गाइज़ आपको मेरी रेसिपीज़ अच्छी लग रही है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और बेल आइकन ज़रूर प्रेस कीजिएगा, जिससे कि सारी नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। अब गाइज़ मैंने ये ट्रे ले लिया है, बेकिंग ट्रे ओवन का, और मैं इस पर सिक्स ब्रेड मेरे बहुत आराम से आ गए हैं।
मैंने इनको लगा लिया है और इस पर मैंने थोड़ा थोड़ा वन स्पून के आसपास पिज़्ज़ा सॉस लगा लिया है। गाइज़ अगर आपके पास पिज़्ज़ा सॉस नहीं भी है ना तो डोंट वरी, आप टमाटो केचप होता है ना, आप उसे भी यूज़ कर सकते हो। और अगर आपके पास वो भी नहीं है तो ग्रीन चटनी भी यूज़ कर सकते हो। मैं तो कुछ भी अप्लाई कर लेती हूँ बिकॉज़ हेल्दी होना चाहिए। मेरा मेन मोटिव ये होता है कि वो हेल्दी होना चाहिए। और ये पिज़्ज़ा सॉस बहुत आसान होती है, घर में भी बना सकते हो। जैसे मेरे पास अगर मार्केट में मेरे पास अवेलेबल मुझे टाइम नहीं है ना लेने का तो मैं घर में भी बना लेती हूँ। लेकिन जैसे आजकल टाइम की थोड़ी शॉर्टेज होती है तो मैं मार्केट से भी ले आती हूँ और जब टाइम होता है तो घर में भी बना लेती हूँ। अब ठीक इसी तरह से मैं सबके ऊपर मोज़रेला चीज़ थोड़ा थोड़ा स्प्रेड कर दूँगी। मुझे बेस में मोज़रेला चीज़ ज़रूर रखना है। कुछ लोग ऊपर से डालते हैं, वो आप वो भी कर सकते हैं, लेकिन गाइस बेस पर ज़रूर मोज़रेला चीज़ रखिएगा, उससे बहुत अच्छा फ्लेवर आने वाला है इसका। क्योंकि जो सब्जियाँ होती हैं ना, वो ऊपर से ढकने के बाद में इतनी अच्छे से कुक नहीं होती हैं। आप इस स्टेज पर आकर इसमें सारे प्याज के पेटल्स जो खोल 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 के मैंने रखे हुए थे और कुछ बंधे हुए हैं, उन्हें खोल भी रही हूँ। तो मैंने किस तरह से एक पीस, एक ब्रेड पर चार चार पाँच पाँच छः छः पीसेस लगा दिए हैं। देन मैं कैप्सिकम भी इसी तरह से लगा दूँगी। इसको फुल सजा देना है आपको सब्जियों से, देखना है ये कितना सुंदर लगने वाला है। वैसे भी सब्जियाँ तो बहुत अच्छी होती हैं बच्चों के लिए, इस बहाने बच्चों के मुंह में सब्जियाँ चली जाती हैं और हेल्दी भी है। ये पिज़्ज़ा बिल्कुल भी नुकसान नहीं देगा बच्चों को। मैं मैदा वाला भी नेक्स्ट टाइम आपको बना के दिखाऊंगी, बट मैं मैदा वाला बहुत कम बनाती हूँ बिकॉज़ वो बच्चों के लिए बिल्कुल भी ठीक नहीं है। और आप लोग भी कोशिश यही कीजिए कि अवॉइड कीजिएगा। और गाइज़ मैं ज़रूरी नहीं कि मैं ब्रेड पर पिज़्ज़ा बनाऊँ, मैं रोटी पर भी पिज़्ज़ा बना लेती हूँ। बाजरा बाजरा जो होता है उसकी रोटी पर भी पिज़्ज़ा बना लेती हूँ। गाइज़ अब सारी चीज़ों पर मैं ये स्प्रिंकल कर दूँगी, जो पिज़्ज़ा बेजल्स लीव्स हैं, कुछ इसके हब्स हैं। अब इसके ऊपर मैं मोज़रेला चीज़ डालूँगी। चिली फ्लेक्स मैं बाद में यूज़ करूँगी जब पिज़्ज़ा मेरा तैयार हो जाएगा। देन मैं ओवन को प्री हीट कर लिया था पहले ट्वेंटी मिनट के लिए। अब मैं इसका टेम्परेचर रखूँगी one sixty and twenty minute के लिए मैं इसको 160 डिग्री पर रख दूँगी। सबके अवन अलग अलग होते हैं तो सबका अपना अपना तरीका होता है। मेरा अवन में इसी टाइम पर बनेगा। अब देखिए गाइस ट्वेंटी मिनट बाद मैंने चेक किया और मेरा पिज़्ज़ा कितना सुंदर और कितना गोल्डन होकर निकला है। मैंने थोड़ा गोल्डन ही रखती हूँ बिकॉज़ ये थोड़ा क्रंची पना बहुत अच्छा लगता है, जो इसमें क्रंच आता है। मुझे ज़्यादा वाइट वाइट अच्छा भी नहीं लगता, मतलब थोड़ा क्रंच आना चाहिए मुंह में। आपका पिज़्ज़ा खाने के लिए बिल्कुल तैयार है। अब देखिए मैंने ब्लैक पेपर लिया है और वो थोड़ा स्प्रिंकल कर दिया है और चिली फ्लेक्स भी मैंने स्प्रिंकल कर लिए हैं। आपकी मर्ज़ी, आप ब्लैक पेपर खाएं या ना खाएं, आप भी खा लीजिए। बहुत टेस्टी बना था गाइस। गाइस आपको ऐसी ही वीडियो चाहिए तो आपको बेल आइकन ज़रूर प्रेस कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, थैंक यू।